नमस्कार दोस्तों, GovExamInfo में आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर कुछ दिनों से ग्रुप डी की वैकेंसीज आ रही हैं। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए यहाँ पर वैकेंसीज आ रही हैं। आज भी एक डिस्ट्रिक्ट की वैकेंसी आई है, उसी को लेकर बात करूँगा। लेकिन आज का वीडियो इंपॉर्टेंट इसलिए है कि जो कैंडिडेट्स के डाउट है वो यहाँ पर क्लियर होंगे। पहला यहाँ पर था कि फ़ीस कैसे सबमिट करनी है और उसमें क्या क्या बातें कही गई हैं, इसको लेकर आज हम बात करेंगे। और फॉर्म कहाँ से लें, ये भी कई कैंडिडेट पूछ रहे हैं। हालांकि मैंने बता दिया था उनको कैसे यहाँ पर आपको करना है इसको फिलअप और प्रारूप क्या रहने वाला है। फिर भी मैं एक बार और इसको एक्सप्लेन कर दूंगा अच्छे से ताकि आप समझ जाएँ। देखिए, आपके पास काफ़ी समय है तो जल्दीबाजी ना करें फॉर्म भरने के लिए। आपको इसमें फ़ीस भी देना है। तो ऐसे कैंडिडेट जो इसमें आवेदन करना चाहते हैं, सचमुच में जो जेन्युइन यहाँ पर आवेदन करना चाहते हैं, तो वही आवेदन करें, क्योंकि यहाँ पर ग्रुप डी की वैकेंसीज़ हैं। और अगर आप नहीं चाहते हैं इसके लिए तो आप आवेदन ना करें और फीस यहाँ पर फालतू में खर्च ना करें। तो ये मेरा सुझाव है। देखिए, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट वाइज वैकेंसीज़ हैं, लेकिन कोई भी Uttarakhand का कैंडिडेट किसी भी डिस्ट्रिक्ट के लिए आवेदन कर सकता है। तो आज हम बात करने वाले हैं इन्हीं सभी चीज़ों को लेकर। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस करके रखें सभी अपडेट्स पाने के लिए। देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपका पिथौरागढ़ जिला सहकारी बैंक के लिए वैकेंसी है, यानी कि पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट के लिए है। वर्ग चार यानी कि ग्रुप डी सहयोगी और गार्ड की जॉब यहाँ पर आपको करनी है। वेतनमान यानी कि आपकी सैलरी की बात करें तो जो मैंने पहले बता दिया था पिछली वीडियो में, एक बार और आपको बता देता हूँ जो भी नए लोग जुड़े हैं। बारह हज़ार पाँच सौ से लेकर पच्चीस हज़ार तक यहाँ पर आपकी सैलरी रहेगी। डिपेंड करेगा कि आप की पोस्टिंग किस में होती है, सहयोगी या गार्ड में। सहयोगी के लिए थोड़ी ज़्यादा यहाँ पर सैलरी रखी जाएगी और गार्ड की थोड़ी कम होगी, तो ये ध्यान में रखिएगा। आपका मेरिट बनेगा आपके हाई स्कूल के हिसाब से। और कुछ और बातें हैं जो मैंने पिछले वीडियोस में बताई है, तो आज के लिए मैं यहाँ पर सिर्फ आपको ये बेसिक डिटेल बता रहा हूँ। डिटेल में अगर आपको देखना है तो पिछले वीडियो को देख लें, बिल्कुल सेम है, कोई चेंजेस नहीं है इसमें। सिर्फ आपके पद चेंज किए गए हैं, यानी कि पोस्टें हैं वो चेंज की गई है। बाकी जो फॉर्म भरने का तरीका है, वेतनमान है, वो सारी चीज़ें इसमें सेम है। और एज क्राइटेरिया इसमें मैक्सिमम बयालीस से मिनिमम अट्ठारह है। अठारह साल से कम, बयालीस साल से ज़्यादा इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे। तो ये हो गया। शुल्क की बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए सात सौ पचास, बाकी E W S, S C S T, महिला, Uttarakhand के अनाथ बच्चे और दिव्यांग जो भी व्यक्ति हैं वो इसके लिए पाँच सौ रुपये यहाँ पर रखी गई है फ़ीस। तो देखिए, जनरल वालों के लिए साढ़े सात सौ रुपये है, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि फ़ीस थोड़ी यहाँ पर ज़्यादा मांगी गई है। तो अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो सही से आवेदन करें। बात करें अगर इसकी कि फ़ीस कैसे सबमिट करनी है, तो देखिए यहाँ पर नीचे दिया गया है।
देखिए यहाँ पर ये दिया गया है, आपको दिख नहीं रहा होगा यहाँ पर, थोड़ा मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए, आवेदन शुल्क का भुगतान बैंक ड्राफ्ट के माध्यम से होगा, जो किसी भी राष्ट्रीयकृत बैंक या राज्य के जिला सहकारी बैंक या Uttarakhand राज्य सहकारी बैंक लिमिटेड के बैंक ड्राफ्ट के रूप में जो पिथौरागढ़ जिला सहकारी बैंक लिमिटेड पिथौरागढ़ के पक्ष में देय होगा। देखिए, अगर आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट के लिए आवेदन कर रहे हैं वो यहाँ पर दिया गया है। फॉर एग्जांपल अगर आप उधम सिंह नगर की बात करें तो उधम सिंह नगर के लिए जो दिया गया था बैंक का नाम जो भी दिया गया था उसी के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर ड्राफ्ट बनाना है। Uttarakhand राज्य सहकारी बैंक या फिर राष्ट्रीय बैंक, राष्ट्रीयकृत बैंक या फिर जिला सहकारी बैंक, इन तीनों बैंकों में के लिए जो ड्राफ्ट बनेगा वो बनेगा आपका पिथौरागढ़ जिला सहकारी बैंक लिमिटेड पिथौरागढ़ के पक्ष में देय होगा। आप बैंक में जाएंगे और उनसे कहेंगे कि एक ड्राफ्ट बनाना है, आपकी जो भी कैटेगरी है वो वहाँ पर आपको बता देंगे, आपको बताना है। और उसके बाद जैसे जनरल की बात करें तो आपको सात सौ पचास रुपये देने हैं और वहाँ से आपका ड्राफ्ट बनेगा। ड्राफ्ट बनने के बाद आपको रिसिप्ट मिलेगा, रिसिप्ट में सारी जानकारी होगी। और पिथौरागढ़ वाले ये ध्यान में रखिएगा, अगर आप पिथौरागढ़ से आवेदन कर रहे हैं तो पिथौरागढ़ जिला सहकारी बैंक लिमिटेड पिथौरागढ़, पिथौरागढ़ के पक्ष में ये देय होगा। गलती से आप अगर आवेदन इसके लिए करते हैं और किसी और बैंक के लिए नाम डाल देते हैं, किसी और जो vacancy आई है, चाहे अल्मोड़ा हो, उधम सिंह नगर हो, तो उसका नाम यहाँ पर, उस बैंक का नाम यहाँ पर नहीं देना है। तो ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर साफ साफ कहा गया है पिथौरागढ़ वाले जो vacancy है वो इसी का नाम देंगे, पिथौरागढ़ जिला सहकारी बैंक लिमिटेड पिथौरागढ़ के पक्ष में ये देय होगा। बाकी चीज़ें यहाँ पर मैं डिस्कस नहीं करूँगा, वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। पिछले वीडियोज़ में मैंने डिटेल में जानकारी दी है यहाँ पर कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा, मेरिट कैसे बनेगी, किसको कितने अंक दिए जाएंगे हाई स्कूल के और अन्य जो उपलब्धियाँ हैं उसके अनुसार। तो ये हो गया यहाँ पर। और लिफाफे की बात करें तो नाइन इंटू फोर रहने वाला है। तो ये सारी डिटेल्स आप खुद से देख लें। और अब बात कर लेते हैं जो आपका प्रारूप है वो कैसा है और आपको कैसे इसको प्रिंट आउट करना है या फिर आप कैसे इसके लिए आवेदन करवाएंगे। देखिए दोस्तों, ये आ, ये आवेदन बिल्कुल जो प्रारूप है वो बिल्कुल सेम है, कोई भी चेंजेस नहीं है, बस यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट बदल गई है, तो ये ध्यान में रखिएगा। बाकी जो भी आपकी जानकारी है वो सेम रहने वाली है। पिछले वीडियोज़ में मैंने डिटेल में इसकी जानकारी दी है, तो यहाँ पर आपको फ़ोटो वगैरह भी लगानी है। देखिए आप सिंपली क्या करें कि जो ये आपका प्रारूप दिख रहा है, ये आपका जो नोटिफिकेशन है वो पेपर में आया हुआ है, यानी कि अखबारों में आया हुआ है। तो मैं आपको अखबार का नाम बता देता हूँ, हिंदुस्तान अखबार है, वहाँ पर आपको तीन या चार रुपये में ये पेपर मिलेगा। वहाँ से आप इसका कटआउट ले सकते हैं। देखिए काफ़ी बड़े सेक्शन में ये जो आपका प्रारूप है वो दिया गया है, तो आप उसको डायरेक्ट वहाँ से कटआउट लेकर भी कर सकते हैं, या फिर आ, इसका जो पीडीएफ है वो मैंने अन्य डिस्ट्रिक्ट के लिए पहले से अपलोड कर दिया है। कुछ डिस्ट्रिक्ट शायद रह गए हैं, तो आप खुद से इसका स्कैन करवा सकते हैं या फिर कटआउट लेकर इसको फॉर्म फिलअप कर सकते हैं सेम प्रारूप में। इसी प्रारूप में आपको आवेदन करना है। आ, तो ये पहले से बताया गया है, आ, तो ये ध्यान में रखिएगा। फॉर्म इसका भी मैं आज अपलोड कर दूंगा, और जिस डिस्ट्रिक्ट का रह गया है तो वो उनका रह गया है तो वो आप खुद से यहाँ पर ले सकते हैं, या तो पेपर ले ले आप यहाँ पर, या फिर जो पीडीएफ है वो मैंने सेंड कर दिया Telegram पर, तो वहाँ से ये डाउनलोड कर ले। अभी थोड़ी देर में ये इसका भी पीडीएफ यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा, अपलोड हो जाएगा। तो देखिए इसमें जो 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 डिटेल है वो मैंने पिछले वीडियोज़ में बता दी हैं। यहाँ पर आपको सारी डिटेल देनी पड़ेगी, सभी जो सर्टिफिकेट है आपके उसकी डिटेल देनी पड़ेगी, घोषणा पत्र है यहाँ पर। और देखिए ड्राफ्ट के लिए आवेदन शुल्क का मूल रूप में संलग्न करना पड़ेगा, यानी कि फ़ोटोकॉपी नहीं लगानी, ये बात भी ध्यान में रखें। अगर फ़ोटोकॉपी लगाते हैं तो हो सकता है आपको फॉर्म रिजेक्ट हो जाए, तो क्योंकि यहाँ पर साफ साफ कहा गया है मूल रूप में ही संलग्न किया जाए। सीधे आपको वहाँ से मिल जाएगा बैंक से, और वहाँ से आपको लगा देना है। आप सीधे बैंक में जाके पता कर लें, वो आपको बता देंगे कैसे ये होना है। और एक बात का ध्यान रखें, पिथौरागढ़ वाले पिथौरागढ़ बैंक का जो नाम दिया गया है उसी के लिए आवेदन करेंगे, पिथौरागढ़ जिला सहकारी बैंक लिमिटेड के लिए। उधम सिंह नगर वाले उसी बैंक के लिए करेंगे जो उनके नोटिफिकेशन में दिया गया था, और अल्मोड़ा वाले उसी में करेंगे, या जो भी डिस्ट्रिक्ट के यहाँ पर है वो उसी में करेंगे, वरना यहाँ पर आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये ध्यान में रखिएगा। तो ये होगी पूरी डिटेल, और अगर आपको कोई डाउट है अभी भी तो नीचे कमेंट करके बता दें, आपके डाउट को यहाँ पर दूर किया जाएगा। तो दोस्तों ये थी पूरी अपडेट, और इसी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।